हेलो गाइज, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel flying shorthand zone में। सो गाइज, आज हम बात करेंगे Delhi High Court में वैकेंसी की, सीनियर Personal Assistant और Personal Assistant की। तो आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं उसका जो सबमिशंस डेट है वो आपकी छः तारीख है, यानी कि कल से ये स्टार्ट होंगे और आपको Delhi High Court की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी लिंक मिल जाएगा। लास्ट डेट आपकी इकतीस मार्च रखी गई है। आप करेक्शन अगर कोई भी करना चाहते हैं, कोई गलती हो जाती है आपसे, तो आप तीन अप्रैल को वो करेक्शंस कर सकते हैं, ठीक है। बाकी डेट वगैरह, एडमिट कार्ड वगैरह आपका बाद में बताया जाएगा। देखिए, इस बार Delhi High Court ने थोड़े से चेंजेस किए हैं, वो भी बात करेंगे। वैकेंसी कितनी है उसकी बात कर लेते हैं पहले। तो देखिए, एस पी ए यानी senior personal assistant group B में आता है, लेवल आठ है, बहुत बेहतरीन सैलरी है। अगर आप देखेंगे तो आपकी तकरीबन तकरीबन ग्रॉस ninety, eighty five to ninety thousand पहुंचेगी। टोटल वैकेंसी आपकी सिक्सटी है, जनरल की ग्यारह, ई डब्ल्यू एस की दस, O B C non creamy layer, ठीक है, स्पेशली इसे डिफाइन किया गया है नॉन क्रीमी लेयर के लिए तेईस वैकेंसी, नौ एस सी की और सात एस टी की है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें Personal Assistant की तो टोटल सिक्सटी सेवन वैकेंसी है, ट्वेंटी नाइन इसमें जनरल की है और ये छियालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, यानी लेवल सेवन। इसमें भी आपकी ग्रॉस तकरीबन तकरीबन सेवेंटी फाइव टू एटी थाउजेंड पहुंचेगी। सिक्सटी सेवन इसमें टोटल वैकेंसी है, ट्वेंटी नाइन आपकी जनरल में होगी, ई डब्ल्यू एस में छः, O B C non creamy layer में सत्रह, दस एस सी की और पाँच एस टी कैटेगरी की। तो वैकेंसी अच्छी है, अगर एक कोर्ट वाइज देखी जाए तो वैकेंसी ठीक ठाक है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। देखिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं रखता, जितने भी कोर्ट्स हैं तकरीबन तकरीबन सेम क्राइटेरिया की जो पोस्टें हैं उनमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन सेम रहती है। तो दोनों में ही आपका ग्रेजुएट होना अनिवार्य है। अगर आप सीनियर Personal Assistant के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी जो शॉर्ट हैंड स्पीड है वो एक सौ दस वर्ड पर मिनट में टेस्ट की जाएगी और ये सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश शॉर्ट हैंड वालों के लिए है, हिंदी वालों के लिए इसमें पोस्ट नहीं है, क्योंकि Delhi High Court में जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वर्किंग की वो इंग्लिश है, तो इंग्लिश शॉर्ट हैंड ही अप्लाई कर सकता है जिसको आती है। तो एक सौ दस वर्ड पर मिनट की आपकी शॉर्ट हैंड की स्पीड होगी इंग्लिश में जो टेस्ट ली जाएगी। और इसमें दो तरीके से टेस्ट लिए जाते हैं, यानी कि पाँच पाँच मिनट के दो डिक्टेशंस दिए जाते हैं और वो दोनों डिक्टेशंस में से जो आपका बेस्ट होता है उसको कंसिडर किया जाता है आपके इवेल्युएशंस में, ठीक है। चलिए बात करते हैं, फोर्टी वर्ड्स पर मिनट में आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी कंप्यूटर पर, ठीक है। ये तीन क्राइटेरिया हैं जो आपको आने चाहिए और ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए। दूसरा, Personal Assistant के लिए भी सिमिलर है, बस इसमें आपको शॉर्ट हैंड की जो स्पीड है वो हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की दिखानी होगी, बाकी सारे क्राइटेरिया सेम है।
चलिए अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एज रिलैक्सेशंस की बात कर लेते हैं। तो 32 इयर्स जो है इसकी अपर एज लिमिट रखी गई है, 18 से 32 इयर्स। प्रमोशनल ग्रोथ की बात करें तो ठीक ठाक है, लेकिन इतना भी ठीक नहीं है जैसा आप समझ सकते हैं। वर्कलोड इसमें रहता है, ये बिल्कुल क्लियर है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। खुद Delhi High Court ने इस एडवर्टीजमेंट में लिखा है कि हाँ वर्कलोड होगा और हो सकता है, तो आपको उसके लिए तैयार रहना होगा, ठीक है, क्योंकि कोर्ट की वैकेंसी में थोड़ा सा इस चीज़ का जो है प्रॉब्लम रहती है। तो चलिए अब एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और मेन चीज़, आखिर इनका सिलेक्शन या मोड ऑफ सिलेक्शन कैसे होगा, तो दोनों ही पोस्टों के लिए सेम है। बात करते हैं कैसे। देखिए स्टेज वन में आपका पहला जो स्टेज वन है उसमें आपके टाइपिंग ली जाएगी 10 मिनट की, और ये टाइपिंग जो है क्वालिफाइंग होगा। जो टाइपिंग क्वालिफाई करेगा केवल उसी को स्टेज टू यानी शॉर्ट हैंड और डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए बुलाया जाएगा। तो जो टाइपिंग टेस्ट है इसमें आपकी तीन परसेंट की एरर माफ़ करी गई है, दस मिनट की डिक्टेशन होगी, ओ सॉरी टाइपिंग होगी और इंग्लिश में होगी। इसके बाद आपका स्टेज टू होगा जिसमें आपका जिसमें आपका शॉर्ट हैंड का टेस्ट लिया जाएगा, और इस शॉर्ट हैंड के टेस्ट में 550 वर्ड्स बोले जाएंगे पाँच मिनट में सीनियर Personal Assistant के लिए, और Personal Assistant के लिए 500 वर्ड बोले जाएंगे। इसमें भी जो आपकी एरर परसेंटेज है वो तीन परसेंट रखी गई है, ठीक है। और इसमें मैंने आपको पहले ही बताया था कि दो डिक्टेशंस दी जाएंगी, जो आपकी बेस्ट होगी वो कंसिडर की जाएगी एवोल्यूशंस के लिए, यानी कि आपकी मार्किंग के लिए। इसके बाद आपका तीसरा स्टेज होगा मेंस जिसे हम कह सकते हैं, या मेन पेपर जिसे हम कह सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। इसमें 40 मार्क्स की आपकी एस्से होंगे, लेटर राइटिंग 15 मार्क्स की, ग्रामर और कॉम्प्रिहेंशन पैसेज 25 मार्क्स का, translation Hindi to English 10 marks का और इंग्लिश टू हिंदी 10 मार्क्स का, ठीक है। यही मेन पेपर है शॉर्ट हैंड के साथ इसका मार्क्स, और उसके बाद स्टेज फोर जो क्वालिफाई होंगे उसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये चारों जो स्टेज है, एक आपका क्वालिफाइंग है और बाकी तीनों स्टेज की कंबाइंड जो मेरिट है वो बनाई जाएगी, जिससे आपका सिलेक्शन होगा। तो अगर हम Personal Assistant की बात करें तो सेम है प्रोसेस, सेम है मोड ऑफ सिलेक्शन, सिर्फ 100 वर्ड्स पर मिनट की शॉर्ट हैंड की डिक्टेशन होगी, दैट्स इट. सो गाइज अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much.